हाय दोस्तों, मैं हूं सिराज और आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल SIRAJ TECH SOLUTION में। आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं the joy of computing using python week three का Programming Assignment-1। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखते हैं क्या दिया हुआ है। Week 3 Programming Assignment-1। You are given a list name L. L नाम का एक लिस्ट दिया हुआ रहेगा। Print all the element at odd position of the list L. हम लोग को क्या करवाना है, हम लोग को एल लिस्ट में जितना सारा ऑड पोजीशन में एलिमेंट है वो सारा एलिमेंट को प्रिंट करवाना है। We will take care of the input, you just have to print elements present at odd position. क्या बोला जा रहा है, इनपुट लेने का जो फॉर्मेट है वो पहले से दिया गया है, दैट्स वाई यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसको लेकर हम लोग को देखना नहीं है। हम लोग को नॉर्मली क्या करना होगा, ऑड पोजीशन में जितना सारा एलिमेंट है वो सारा एलिमेंट प्रिंट करवाने के लिए जो कोड का जरूरत है उसको हम लोग को टाइप करना है। Input a list L input है, आउटपुट फॉर्मेट क्या है, all element present at odd position. Output में क्या आएगा, ओनली प्रिंट करेगा, ऑड पोजीशन में जितना सारा एलिमेंट रहेगा वो सारा एलिमेंट प्रिंट करेगा। नोट क्या दिया हुआ है, consider the number of position in the list L start from 0। List L का जो नंबर ऑफ पोजीशन है वो कहाँ से स्टार्ट होगा, स्टार्टिंग फ्रॉम 0। पहले से इनपुट लेने का जो फॉर्मेट है वो दिया गया है, L equal to int of I for I in input dot split. For loop का यूज इसलिए किया गया है क्योंकि लिस्ट में एक से ज्यादा एलिमेंट हम लोग को इनपुट लेना है, and dot split space separated के लिए डॉट स्प्लिट लिया गया है। देन नेक्स्ट हम लोग को क्या करना है, एक फॉर लूप लेना है, for J in range, for J in range, J का रेंज कहाँ तक जाएगा, length of list. Then colon देके इंडेंटेशन, देन एंटर। एंटर देने का बाद इफ कंडीशन देके चेक करेंगे, J mod 2 not equal to 0, J 2 से मॉड होकर अगर 0 नहीं आएगा, नॉट इक्वल टू 0 अगर होगा, देन अगेन एक if condition, if length of L, length of L minus J less than equal to अगर टू हुआ देन वो प्रिंट करेगा जे को, L of J, then comma end of line end equal to double quotation open close, then parenthesis close, then enter. Otherwise एक इफ कंडीशन देंगे, सॉरी एल्स कंडीशन देंगे इफ के regarding, else print L of J, L of J. Then हम लोग क्या करेंगे, कंपाइल एंड रन पे क्लिक करके चेक करेंगे जो पब्लिक टेस्ट केसेस दिया हुआ रहता है वो पास किया है कि नहीं। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए जो पब्लिक टेस्ट केसेस है, test case one, test case two, test case three, test case four, ये चारों टेस्ट केस ही हम लोग को पास कर चुका है। देन अब हम लोग क्या करेंगे, सबमिट आंसर पे क्लिक करके चेक करेंगे जो प्राइवेट टेस्ट केसेस दिया हुआ रहता है वो पास किया है कि नहीं। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए जो प्राइवेट टेस्ट केस है, test case one, test case two, test case three, test case four, चारों टेस्ट केस ही हम लोग का पास कर चुका है। तो नॉर्मली हम लोग क्या टाइप किए, for J in range length of L, then उसका अंडर कोलन देके इंडेंटेशन किए, देन लिखे इफ जे मॉड टू, जे जो है उसको अगर दो से डिवाइड करके उसका रिमाइंडर जीरो नहीं आएगा, then again if condition length of L minus J less than equal to अगर टू होगा, देन प्रिंट करेगा L of J, means J को प्रिंट करेगा, otherwise else condition length of sorry L of J. तो ये आप लोगों को टाइप करना है। हम लोगों का public test case and private test case दोनों ही पास कर चुका है। तो ये कोड आप लोग करेंगे तो आप लोगों को फुल मार्क्स मिल जाएगा। इसका ड्यू डेट कब है, सेवनटीन फरवरी की उसका ड्यू डेट है। उसका पहले जितना बार चाहे आप लोग इसको सबमिट कर सकते हैं। देन यहाँ पे कुछ नोट्स में दिया गया है, you may submit any number of times before the due date, जो अभी हम बोले the final submission will be considered for grading. मतलब आपको लग रहा है कि दूसरे तरीके से भी इसको हम कर सकते हैं, तो इसको फिर मॉडिफाई करके कंपाइल एंड रन करके public test case then private test case check कर सकते हैं। जब तक आप ड्यू डेट नहीं आएगा तब तक इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। देन लास्ट मॉडिफिकेशन जो आपका रहेगा उसी को ग्रेडिंग के हिसाब से माना जाएगा। अगर आपका पब्लिक प्राइवेट दोनों टेस्ट केस ही अगर ऑल पास कर जाएगा तो आप लोगों को जो इसका असाइनमेंट का मार्क्स है इसमें फुल मार्क्स मिल जाएगा आप लोगों को। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नया वीडियो लेकर। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो please like, comment, share and subscribe, hit the bell icon and get the latest video update.